पैसा इंसान को ऊपर लेकर जा सकता है, लेकिन इंसान जो है ना वो पैसे को लेकर ऊपर नहीं जा सकता। और मेरा हमेशा से ये मानना है कि इन फ्यूचर अगर आपके पास कभी पैसा हो जाए ना तो उस इंसान का साथ मत छोड़ना जो आपके मुसीबत के वक्त आपके साथ है, क्योंकि मेरे अनुसार ना जो आपके गम में आपके साथ है तो आपकी खुशी वाले पल में भी वही आपके साथ होना चाहिए। क्लास को स्टार्ट करूंगा, बोलूंगा जो भी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट आपको मिलता रहे। और इस क्लास का पूरा का पूरा pdf Successkey98.in से जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। टेलीग्राम पर भी लिंक शेयर कर दिया गया है तो टेलीग्राम से भी जुड़ सकते हैं, जो वीडियो के description में लिंक दिया गया है। और किसी भी एग्जाम का ऑनलाइन मॉक टेस्ट जो है आप लोग Successkey98.net से दे सकते हैं, ताकि आप अपने आप को जज कर पाओ कि एग्जाम से पहले आपकी तैयारी कितनी अच्छी तक हुई है। और अगर एक साल का पूरा पैकेज लेते हैं तो आप लोग पूरे साल भर तक एग्जाम दे सकते हैं। कोई भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो, एसएससी, बैंक, रेलवे, ठीक है। और गूगल के प्ले स्टोर पर हमारा एप्लीकेशन भी मिल जाएगा आपको Successkey98 का। और आज कवर करने वाले हैं हम लोग 27 अगस्त के important current affairs. उसके पहले बोल दूं, कल रात को 11 बजे मैंने एक वीडियो अपलोड किया था कि जीके और जीएस में आपको पढ़ना क्या है, क्योंकि बहुत जन बोल रहे हैं भैया इतना एडवांस है, इतना सारा नोट्स है कि पढ़े क्या। तो मैंने कल आपको रात को समझा कर दे दिया कि आप बस इतने टॉपिक पढ़ो, इतना टारगेट लेकर चलो। वो वीडियो एक बार आप देख लीजिएगा, चैनल पर आप सभी को मिल जाए, कल रात को अपलोड किया गया है। तो देखते हैं आज का जो पहला प्रश्न है वो हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और आज का जो पहला क्वेश्चन है वो ये है, आपको ये बताना है यूरोमोनी ने अपना 2019 के पुरस्कारों में उत्कृष्टता के लिए कौन से बैंक को विश्व बैंक के विश्व के सर्वश्रेष्ठ बैंक के रूप में नामित किया है। यानी आपको बताना है वर्ल्ड का बेस्ट बैंक किसे चुना गया है और किस बैंक को जो है अवार्ड दिया जाएगा, कौन सा अवार्ड्स फॉर एक्सीलेंस। और ये अवार्ड दिया जा रहा है आपका डीबीएस बैंक को, ठीक है। और डीबीएस बैंक कहां का बैंक है ये भी याद रखिएगा, ये सिंगापुर का बैंक है। और ये भी पूछ सकता है आप सभी से एग्जाम में डीबीएस बैंक का हेडक्वार्टर कहां पर है, तो डीबीएस बैंक का हेडक्वार्टर आपका सिंगापुर में है। और इस बैंक के जो चेयरमैन है, जो हेड है, उनका नाम क्या है, तो उनका नाम भी याद रखिएगा डीबीएस बैंक का, पीटर सी लिम हुआत, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, वर्ष 2019 के लिए प्रतिष्ठित क्लार्क आर बाबिन वन्यजीव कानून प्रवर्तन पुरस्कार किसने जीता है। और ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को ना मार्क्स कर लीजिएगा आप लोग। और सही आंसर क्या है, इसका सही आंसर है आपका विवेक मेनन। ऑप्शन नंबर जो सी है वो हमारा बिल्कुल सही आंसर है।
अगला प्रश्न हमारे सामने है, रूस के पहले मानव रहित जो रॉबर्ट है ना को ले जाने वाला मानव रहित रॉकेट का नाम बताना है आपको, जिसे हाल ही में सोयुज एम एस फोर्टीन में लॉन्च किया गया है। आपको उस रॉबर्ट का नाम बताना है और उस रॉबर्ट का नाम क्या है, तो उस रॉबर्ट का आपका नाम है फेडर। ये याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है और ये लॉन्च किया गया है रसिया देश के द्वारा, ठीक है। और रसिया का कैपिटल क्या है, तो मॉस्को, करेंसी रशियन रबल। और राष्ट्रपति कौन है, तो वो है आपके पुतिन। अगला प्रश्न हमारे सामने, कौन सा भारतीय खिलाड़ी जो बैडमिंटन, और ये क्वेश्चन तो हंड्रेड में हंड्रेड लोगों को पता होगा क्योंकि ये इतना पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है। कौन सा भारतीय खिलाड़ी बैडमिंटन विश्व चैंपियनशिप का खिताब जीतने वाला पहला खिलाड़ी बन गया है? यानी आज तक इंडिया के इतिहास में ऐसा कभी नहीं हुआ था कि किसी खिलाड़ी ने बैडमिंटन वर्ल्ड चैंपियनशिप का टाइटल अपने नाम किया है, और ये पहला खिलाड़ी कौन बन गया है, तो सभी को पता है पीवी सिंधु, ठीक है। जापान की प्लेयर को हराकर इन्होंने ये खिताब जीता है। और एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन सकता है, इतना पॉपुलर क्वेश्चन है तो आपसे पूछ देगा कि बैडमिंटन वर्ल्ड चैंपियनशिप 2019 कहां पर हुआ था, ये पूछ देगा एग्जाम में आपसे, मान लो, क्योंकि क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। तो आपका आंसर क्या दीजिएगा, ये हुआ था आपका बेसल स्विट्जरलैंड में। स्पेलिंग लिख दे रहा हूं, B A S E L, Basel Switzerland में ये खिताब हुआ था, ये टूर्नामेंट। और स्विट्जरलैंड का कैपिटल बर्न, वहां पर मुद्रा क्या इस्तेमाल की जाती है, तो वो की जाती आपका स्विस फ्रैंक, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने, पीएम मोदी ने रुपए कार्ड, जो रुपए कार्ड है वो लॉन्च किया है, जिसमें निम्नलिखित खाड़ी देश में से कौन सा है, ये आपको बताना है। यहां पर चार ऑप्शन है और वो एक खाड़ी देश है, आप याद रखिएगा। हालांकि अभी आपको मैं बता दूं, रुपए कार्ड जो है वो भूटान में भी लॉन्च किया गया, लेकिन यहां पर आपको बताना है रुपए कार्ड तो भूटान के साथ साथ एक कंट्री में और हाल फिलहाल में लॉन्च किया गया और वो एक गल्फ कंट्री है। उस वो कंट्री का नाम क्या है, तो वो कंट्री है आपका यूएई, यानी यूनाइटेड अरब अमीरात, ठीक है। और वहां के करेंसी, वहां पर मुद्रा क्या इस्तेमाल की जाती है, तो वहां पर मुद्रा इस्तेमाल की जाती है आपका दिरहम। कैपिटल क्या है वहां का, अबू धाबी। और वहां के राष्ट्रपति कौन है, तो खलीफा बिन जायद ए अल नहयान, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने, किस देश ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को King Hamad Order of Renaissance से सम्मानित किया है? यानी उनके देश का ये सबसे बड़ा अवार्ड है और इससे सम्मानित किया गया है हमारे देश के प्रधानमंत्री को। और वो देश कौन सा है, तो वो है आपका बहरीन, ऑप्शन नंबर ए। और आज का आपका पहला प्रश्न ही इस प्रश्न से बनता है, आपको बताना है इस देश का कंट्री कैपिटल यानी राजधानी, करेंसी यानी मुद्रा, और यहाँ के आपके जो प्रेसिडेंट हैं, ये आपको तीन चीज कमेंट कर कर कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। याद रखिएगा ये तीन आपका आज का पहला होमवर्क है। चलो अगला प्रश्न हमारे सामने, हाल ही में किस भारतीय प्रोफेसर को, यहां दोबारा प्रोफेसर होगा काट दीजिएगा, हाल ही में किस भारतीय प्रोफेसर को पुश्किन पदक जो है वो हाल ही में दिया गया है 2019 का। हालांकि ये क्वेश्चन शायद मैंने कल या परसों आपको करवाया है, मुझे जहां तक याद आ रहा है। और ये जो अवार्ड है वो रसिया के द्वारा दिया गया है, मुझे पूरा याद है, ये क्वेश्चन करवाया क्वेश्चन है और सभी को इसका आंसर पता होना चाहिए क्योंकि रिसेंट में मैंने करवाया है। और ये आपका पुश्किन जो मेडल है 2019 का किस प्रोफेसर को दिया गया है, तो ये दिया गया आपका Meeta Narayan, option number A. और ये दिया गया है रसिया सरकार के द्वारा यानी रूस के सरकार के द्वारा, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने, वित्त मंत्री, आप सभी को पता है देश के फाइनेंस मिनिस्टर कौन है, निर्मला सीतारमण ने के अनुसार एमएसएमई यानी माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइज के सभी लंबित यानी पेंडिंग जीएसटी रिफंड कितने दिन के भीतर वापस कर दिए जाएंगे, और ये किया जाएगा आपका 30 दिन के अंदर। और ये 23 अगस्त से जो है वो काउंटिंग स्टार्ट होगा, ठीक है, डेट याद रखिएगा 23 अगस्त से अब जो है वो काउंटिंग स्टार्ट होगा 30 दिनों का। अगला प्रश्न हमारे सामने है, 26 अगस्त 2019 को किसकी 109वीं जयंती मनाई गई है, ये आपको बताना है। और ये सभी को पता होना चाहिए क्योंकि क्वेश्चन क्यों इंपॉर्टेंट बन जाता है, क्योंकि 26 अगस्त 2019 को मदर टेरेसा का जो है वो जन्म हुआ था। 26 अगस्त 1910 को जो है वो इनका जन्म हुआ था, याद रखिएगा ये 109वां जो है वो मनाया गया है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, आपको बताना है किस टीम ने दुरंड कप 2019 का खिताब जीता है। और एक बात मैं आप सभी को बता दूं, एग्जाम में मैंने देखा है काफी बार ये पूछा गया है कि जो दुरंड कप है वो किस खेल से जुड़ा हुआ है, तो इसका आंसर पहले आप ये जान लो, ये फुटबॉल से जुड़ा हुआ है। किससे जुड़ा हुआ है? तो फुटबॉल से जुड़ा हुआ है ये कप। और 19 के इस टूर्नामेंट के विजेता कौन है? तो याद रखिएगा इस बार के विजेता है आपका गोकुलम केरला एफसी, ठीक है। और केरला के सीएम कौन है? और ये टीम जो है वो केरला की है। क्या नाम है टीम का जिन्होंने ये खिताब जीता है? तो वो है आपका गोकुलम केरला एफसी। ये केरला की टीम है। केरला के CM Pinarayi Vijayan, governor P Sathasivam, capital Thiruvananthapuram, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, भारत में इंजीनियर संस्थान द्वारा उत्कृष्ट अभियंता पुरस्कार 2019 के लिए किसे चुना गया है? उनका नाम बताना है आपको। और उनका नाम क्या है? उनका नाम है आपका Prabhakar Singh. Option number B जो है वो हमारा सही आंसर है। आउटस्टैंडिंग इंजीनियर अवार्ड 2019 का किसे दिया गया है और ये किसके द्वारा चुना गया है? तो institution of engineer in India, और ये खिताब दिया गया इस बार का प्रभाकर सिंह को। तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट Current Affairs 27 अगस्त का। इसका पूरा का पूरा pdf जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा, टेलीग्राम पर लिंक पड़ा हुआ है, अभी जाएंगे तो टेलीग्राम का लिंक वीडियो के description में मिल जाएगा, या फिर Successkey98.in से डाउनलोड कर सकते हैं। और मॉक टेस्ट के लिए हमारा Application डाउनलोड कर सकते हैं Successkey98 98, जो आपको गूगल के प्ले स्टोर में मिल जाएगा। सो जितने भी मेरे भाई बहन देख रहे हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग, आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी पापा का भी आप लोग ख्याल रखिएगा, ठीक है। चलिए,
सरकारी नौकरी की तैयारी के लिए यूट्यूब के ऊपर हमारे चैनल Successkey98 को सब्सक्राइब कीजिए और दबाइए इस बेल के आइकन को ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने को मिले, वो भी बिल्कुल फ्री में।